हमने कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया था? Rationalnumbers Class 8 का। तो उसमें आपको क्या देखना है, नेगेटिव ऑफ अ नंबर, ठीक है, किसी नंबर का आप नेगेटिव लेते हो तो क्या आएगा, right. Negative of a number क्या होगा। अगर मान लो मैंने पूछा कि पता, मैंने अगर पूछा कि अगर आपके पास कोई नंबर है, मान लो कि आपके पास कोई नंबर है, जैसे कि मैंने पूछा what is the negative, negative को मैं ऐसे रिप्रेजेंट करूँ, what is negative of 1, आपको क्या बताना है कि नेगे-, 1 का नेगेटिव क्या होगा। तो बताना 1 में आप कौन सा नंबर ऐड करोगे ताकि ये 0 बन जाए। क्या करोगे, इसमें आप माइनस वन जब ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा आपका, 0 हो जाएगा, राइट। तो क्या हो जाएगा आपका, आप माइनस इसका 1 का नेगेटिव क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, राइट। समझ गए। अगर मैं पूछूँ negative of minus two, negative of minus two क्या होगा, तो बताओ आप कैसा नंबर इस माइनस टू में ऐड करोगे ताकि ये क्या हो जाए, ये नंबर क्या हो जाए आपका, 0 हो जाए। तो क्या करोगे, माइनस टू में क्या ऐड कर दोगे आप, 2 ऐड कर दोगे तो क्या हो जाएगा, ये नंबर क्या हो जाएगा आपका, 0 हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, इसका नेगेटिव माइनस ऑफ 2 का नेगेटिव क्या हो जाएगा आपका, 2 हो जाएगा, राइट। समझ गए, ये क्या आपका 2 है। आई बात समझ में आता है। अगर आपसे पूछूं मैं कि what is negative of minus two upon three, क्योंकि हम सारे रैशनल नंबर ही पढ़ रहे हैं तो रैशनल नंबर का भी देख लेते हैं। इसका आपका नेगेटिव क्या होगा, माइनस टू अपॉन थ्री का नेगेटिव क्या होगा, तो आपको क्या कर देना होगा, इसमें कौन सा नंबर ऐड करोगे, टू अपॉन थ्री ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। What is the negative of minus eight upon eight upon nine, minus eight upon nine क्या हो जाएगा आपका, एट अपॉन नाइन, ये क्या हो जाएगा, 0। समझ गए। तो अगर आपको किसी नंबर का नेगेटिव निकालना होगा तो क्या कर देना है, ऐसा नंबर उसमें ऐड कर दो कि उसका सम क्या आ जाए, 0 आ जाए। तो वो छोड़ो, अगर बाय द वे जैसे आपको एक्स है और एक्स नंबर का नेगेटिव निकालना है तो आप क्या कर दोगे, एक्स से उसे मल्टी माइनस, उसमें माइनस साइन लगा दोगे। आपके पास मान लो कोई नंबर दे रखा है x equals to minus two, तो आपको क्या बोलना है, इसका नेगेटिव निकालना है। तो नेगेटिव तो आप ऐसा समझ गए कि इसमें प्लस टू, टू ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, मतलब क्या आ जाएगा इसका नेगेटिव, 0 हो जाएगा। लेकिन अगर आपको ऐसे निकालना हो तो इसमें क्या कर दो, माइनस टू तो आपके पास पहले से था, इसमें क्या कर दो, माइनस वन से आप क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, 2, राइट। अगर आपको माइनस टू बाई थ्री है, इसका आपको नेगेटिव निकालना, negative of minus two by three, क्या कर दोगे इसमें बताओ, इंटू माइनस वन से क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई, माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस टू बाई थ्री। अगर आपके पास क्या 5 है, 5 का नेगेटिव क्या होगा, 5 इंटू माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस फाइव, राइट। तो किसी नंबर का नेगेटिव इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो आसानी से। वैसे ही आपका क्या आता है, वैसे ही आपका क्या आ गया, रेसिप्रोकल। किसी नंबर का रेसिप्रोकल लेना हो तो क्या करोगे, रेसिप्रोकल क्या करोगे? इसमें क्या हो जाएगा कि आप किसी नंबर का मैंने बोला कि आपका क्या है? एट बाई ट्वेंटी वन कोई नंबर है, इसका आपको रेसिप्रोकल लेना है। तो आप इसमें कौन सा नंबर ऐसा मल्टीप्लाई करोगे ताकि उसका प्रोडक्ट क्या आ जाए? वन हो जाए, वो नंबर क्या बन जाए? वन बन जाए। तो क्या करोगे इसमें? ट्वेंटी वन बाई एट से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा? एट से एट कट जाएगा, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन कट जाएगा, कितना आ गया? वन आ गया। तो ये क्या हो जाएगा? एट अपॉन ट्वेंटी वन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा आपका? Twenty one upon eight. Again वैसे ही seven upon five minus five, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? ऐसा नंबर मल्टीप्लाई कर दो ताकि ये क्या बन जाए? वन बन जाए। तो माइनस फाइव अपॉन सेवन कितना आ गया? वन आ गया, राइट। तो रेसिप्रोकल कहने का मतलब क्या है कि आपको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि वो नंबर क्या बन जाए आपका? वन बन जाए, राइट, वन बन जाए। या फिर इसे और क्या कहते हैं? Multiplicative Inverse भी कहते हैं। रेसिप्रोकल को और क्या कहते हैं? Multiplicative inverse, right, multiplicative inverse भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि आपको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि आपका नंबर क्या बन जाए, क्या बन जाए? वन बन जाए। तो आप क्या करते हो, मान लो कि आपने सेवन बाई फाइव है, कुछ ऐसा नंबर लो कि ताकि ये वन बन जाए, तो आप क्या कर लेते हो, ऐसे नंबर से मतलब मल्टीप्लाई करते हो, तो क्या कौन सा नंबर लोगे? फाइव अपॉन सेवन, मतलब आपने क्या कर लिया, इन्वर्स कर लिया। इन्वर्स करने का मतलब क्या, आपने उल्टे नंबर को क्या कर दिया, उसमें मल्टीप्लाई कर दिया, इसलिए क्या कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव। ये क्या हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव, और ये क्या हो गया आपका इन्वर्स। इन्वर्स करने का मतलब क्या है आपका, इन्वर्स करने का मतलब क्या है, जस्ट उल्टा, समझ गए यहाँ पे। तो अगर आपको क्या पूछा जाए, रेसिप्रोकल पूछा जाए फाइव अपॉन सेवन का, तो इसे उल्टा कर दो सेवन अपॉन फाइव, तो माइनस आप नीचे लगाओ या ऊपर लगाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका क्या हो जाएगा minus seven upon five. Reciprocal पूछा जाए वन अपॉन टू का, तो क्या हो जाएगा टू अपॉन वन, समझ गए। तो जस्ट आपको क्या कर देना है, उल्टा कर देना है। आगे बात समझ में, समझ गए। तो आपका क्या होगा कि ए बी का आप रेसिप्रोकल क्या निकालोगे, ऐसा कोई नंबर जिसमें उससे मल्टीप्लाई करने पे क्या हो जाए आपका, उसका प्रोडक्ट वन आ जाए, समझ गए। यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी, राइट। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, मान लो कि आपका कोई सी बाई डी कोई रैशनल नंबर है, तो ये क्या होगा, इज अ रेसिप्रोकल, कोई आपका नंबर है सी बाई डी, ये क्या आपका is a reciprocal of A by B. तो इसका मतलब क्या है कि अगर ए बाई बी में आप सी बाई डी से मल्टीप्लाई करते हो तो कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी ना आप लोग को, राइट। तो आपका उसी पे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके, क्या दे रखा है, सेवन बाई नाइनटीन और twenty one by one hundred twelve. आपको बताना है एडिटिव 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 इनवर्स क्या होगा माइनस सेवन बाई नाइनटीन का। तो अब क्या करोगे, ऐसा नंबर इसमें ऐड करो कि उससे क्या हो जाए, इसका एडिशन क्या हो जाए आपका, ज़ीरो हो जाए। तो क्या ऐड करोगे, सेवन बाई नाइनटीन, तो सेवन बाई नाइनटीन आपका क्या हो जाएगा, इसका एडिटिव इनवर्स आ जाएगा। समझ गए, एडिटिव इनवर्स आ जाएगा। वैसे ही आपका twenty one upon twenty one upon twelve का, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, plus minus of twenty one upon twelve, ये कितना आएगा, ज़ीरो। तो यही आपका क्या हो जाएगा, एडिटिव इनवर्स हो जाएगा। समझ गए। उसके बाद आपको एग्जाम्पल नंबर फोर में क्या दे रखा है, फोर में आपको दे रखा है कि आपको वेरीफाई करना है minus of minus of x is same as x. समझ गए कि अगर आप क्या करते हो, minus of minus of x करते हो तो वो एक्स के बराबर ही आएगा। तो आपके पास पहला नंबर दे रखा है एक्स, जिसकी वैल्यू क्या है थर्टीन अपॉन सेवनटीन, तो आप इसमें पुट कर दो, क्या हो जाएगा, minus of minus of x क्या हो जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या है आपकी thirteen upon seventeen, right. Minus minus क्या हो जाता है आपका, प्लस हो जाता है, पता होगा आप लोग को, जब माइनस इंटू माइनस करोगे तो वो क्या हो जाता है आपका, प्लस हो जाता है। तो क्या हो जाएगा, plus thirteen upon seventeen, same आ गया, that is equals to x, that is equals to x. समझ गए यहाँ तक। तो अगेन आपको क्या दे रखा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको दे रखा है, आपको दूसरा जो एग्जाम्पल दे रखा है वो आपको प्रूव करना है कि ये किसके इक्वल है, एक्स के इक्वल है, राइट। तो एक्स की वैल्यू आपको क्या देखिए, ये एग्जाम्पल फोर का ही है, पार्ट टू। एक्स की वैल्यू यहाँ पे आपको क्या दे रखी है, minus of twenty one upon thirty one, right. इस इक्वेशन में पुट करो, माइनस, ये तो माइनस पहले से आपके इक्वेशन में, ये माइनस मत ले लेना, राइट, ये माइनस कंसिडर मत करना, ये एक अलग से आपका माइनस है ट्वेंटी वन अपॉन, राइट। तो अगेन माइनस माइनस आपका क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, minus twenty one upon thirty one. Again यहाँ पे क्या आपका प्लस है, यहाँ पे माइनस है, तो माइनस इंटू प्लस क्या होता है आपका, माइनस ही होता है, तो ये क्या हो जाएगा minus twenty one upon thirty one, ये क्या हो जाएगा आपका एक्स। समझ गए। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, राइट। और जो एग्जाम्पल फाइव है वो मैंने आपको करवा दिया, समझ गए यहाँ तक। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा उसमें हम लोग क्या देखेंगे, एक्सरसाइज वन पॉइंट वन देखेंगे आपके फर्स्ट चैप्टर का।